नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में आज आपको बताऊंगा कि RELIANCE में आपको काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अभी के स्टेप में। बहुत सारे लोग मुझे कॉल करके व्हाट्सएप के ज़रिए, मैसेंजर के ज़रिए पूछ रहे हैं कि ये लेवल के ऊपर RELIANCE में हम लोग न्यू बाइंग कर सकते हैं या फ्रेश बाइंग कर सकते हैं क्या। तो उनके लिए आज मैं इन डिटेल एनालिसिस करके आपको बताऊंगा कि RELIANCE में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है और आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने आपके सामने ये RELIANCE का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। ये डेली के चार्ट के ऊपर अगर आप ठीक से देखोगे तो ये 1617 का एक इम्पोर्टेंट लेवल बन रहा है। ये सोलह को सत्रह का, सोलह सौ सत्रह का जो लेवल बन रहा है, इसके बारे में ऑलरेडी मैंने पुराने वाले हुए वीडियोस में भी आपको बता दिया था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये लेवल के करीब मार्केट ने चार बार रिस्पेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे जो RELIANCE का सबसे पहला हाई बना था वो मेरे ख्याल से दिसंबर महीने में बना हुआ था, 20 दिसंबर के करीब ये हाई बना था। उसके बाद 20 जनवरी के करीब मार्केट ने वहाँ पे जाने की कोशिश की और वहाँ से मार्केट कम्प्लीटली नीचे आ गया। और यहाँ पे नीचे आने के बाद आप देख सकते हो यहाँ से दोबारा जब मार्केट ऊपर जाना चालू हुआ तो एक कम्प्लीटली वी शेप रिकवरी आपको यहाँ पे देखने को मिला है। बहुत कम स्टॉक में ऐसा वी शेप रिकवरी यहाँ पे दिखाई देता है। तो ये वी शेप रिकवरी के पीछे का कारण आपको पता ही होगा कि RELIANCE के जो भी डील्स हुए हैं, ये डील्स की वजह से यहाँ पे एक रिकवरी हो चुका है। लेकिन ये वी शेप रिकवरी जो है दोस्तों, ये सस्टेन कभी होता है तो इसके पीछे का आपको लॉजिक जानना पड़ेगा। जब मार्केट अप जाता है और उसको वॉल्यूम कंफर्मेशन मिलता है तब जाके वो मूव जो होता है वो सस्टेन होता है। लेकिन यहाँ पे अगर आप सिर्फ प्राइस का एनालिसिस करोगे तो प्राइस के एनालिसिस से आपको कंप्लीट डिटेल्स नहीं मिल सकते, तो उसमें आपको वॉल्यूम को भी ऐड करना पड़ेगा। और जब वॉल्यूम को आप ऐड करोगे तभी जाके आपको पता चलेगा कि अपसाइड पोटेंशियल कितना है या रिवर्स होने का पोटेंशियल कितना है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बीच में ये जो पीरियड है, ये बीच के पीरियड में यहाँ पे जो वॉल्यूम आया हुआ है ये वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा आया हुआ है। तो ये जो वॉल्यूम बता रहा था, ये वॉल्यूम एक सस्टेनेबल वॉल्यूम अपसाइड रैली को कंटिन्यू करने का रीज़न बता रहा था, एक टारगेट बता रहा था। लेकिन अगर आप देखोगे तो ऊपरी लेवल पे जाके मार्केट यहाँ पे रुका हुआ है। जैसा कि यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल ये ऑलरेडी हमें पता चला था और मेरे पुराने वाले वीडियो में भी मैंने आपको बता दिया था कि ये रेजिस्टेंस लेवल कितना इम्पोर्टेंट है। तो ये रेजिस्टेंस लेवल से एग्जैक्टली मार्केट यहाँ से नीचे घुमा हुआ है। और अगर आप देखोगे जब मार्केट ऊपर जा रहा था तो ऊपर जाते समय यहाँ पे वॉल्यूम नीचे ड्रॉप हो रहा था, और जब यहाँ पे मार्केट ने डाउन साइड का मोमेंटम चालू किया तो यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहा था। अभी मार्केट जो कंसोलिडेशन के फेज़ में गया हुआ है, ये कंसोलिडेशन की फेज़ में मूवमेंट मार्केट जो है वहाँ पे वॉल्यूम एक स्टेबल, स्टेबल इंडिकेशन बता रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे V shape V shape recovery जो ये मार्केट में हुई है, ये वी शेप रिकवरी के बाद यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी है। पहला पॉसिबिलिटी कि मार्केट एक कंसोलिडेशन की फ़ेज़ में जा सकता है या फिर ट्रेंड चेंज का आपको यहाँ पे साइन मिल सकता है। तो जैसा कि मैंने आपको प्राइस एक्शन के बारे में बताया हुआ है, मार्केट कभी भी कम्प्लीटली वन साइडेड मोमेंटम नहीं देता। मार्केट थोड़ा ऊपर जाता है, ऊपर जाने के बाद एक रेंज बाउंड फ़ेज़ में चला जाता है और जब यह मार्केट रेंज बाउंड फ़ेज़ को ब्रेक करता है तो रेंज बाउंड फ़ेज़ को ब्रेक करने के बाद फिर दोबारा अपसाइड का मोमेंटम दे देता है। लेकिन यहाँ पे अपसाइड के मोमेंटम को सबसे बड़ा हर्डल ये 1617 का लेवल है। पहली बात, जब तक मार्केट ये लेवल को डिसाइसिवली ब्रेक नहीं करता विथ वॉल्यूम के साथ, तब तक हम लोग बोल नहीं सकते कि मार्केट में अभी अपसाइड कंटिन्यू रहेगा। तो जिनको भी फ्रेश बाइंग करना है तो फ्रेश बाइंग करने के, करने वालों के लिए मेरी एक सलाह रहेगी कि जब भी मार्केट ये लेवल को ब्रेक करेगा और ब्रेक करने के कैंडल के ऊपर वॉल्यूम बहुत बढ़िया आना चाहिए, तभी जाके आप वहाँ पे फ्रेश बाय कर सकते हो। तो ये फ्रेश बाय करने वालों के लिए सलाह रहेगी। दूसरी बात, जिनके पास अभी माल है, RELIANCE जिन्होंने खरीद के रखा हुआ है, उनको कब तक होल्ड करना है? तो जिनके पास ऑलरेडी सेल माल ऑलरेडी RELIANCE जिन्होंने परचेस करके रखा हुआ है तो उनका प्रोस्पेक्टिव जो है उस हिसाब से वो रख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक लेवल इम्पोर्टेंट बता रहा हूँ। ये जो लेवल बन रहा है तेरह सौ बानवे का, ये लेवल जब तक मार्केट में होल्ड रहता है तब तक मार्केट में हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि अप साइड का पोटेंशियल मार्केट में बना रहेगा। लेकिन अगर ये लेवल डिसाइसिवली ब्रेक होता है विथ वॉल्यूम के साथ तो दोबारा डाउन ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू हो सकता है। तो जिन्होंने मार्केट में ऑलरेडी पोजीशन बना के रखा हुआ है, जिनका ऑलरेडी RELIANCE उनके अकाउंट में है, तो वो लोगों के लिए वो ट्रेलिंग स्टॉप का जो लेवल रहेगा वो तेरह सौ बानवे रुपये का रहेगा। और जिनको फ्रेश बाइंग करना है उनको फ्रेश बाइंग सिर्फ सोलह सौ सत्रह रुपये के ऊपर अगर ब्रेकआउट देता है विथ वॉल्यूम के साथ, तभी आप उसमें बाइंग कीजिए, अदरवाइज उसमें बाइंग मत कीजिए। तो ये जो लेवल मैंने आपको बताया हुआ है, ये लेवल इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप चार्ट प्राइस एक्शन को ठीक से स्टडी करोगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा मार्केट यहाँ पे ऊपर जाके नीचे आया था, फिर दोबारा मार्केट ऊपर चला गया है, फिर दोबारा यही लेवल पे आके मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अगर मार्केट ऊपर जाके दोबारा नीचे घूमता है तो यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन सकता है और ये जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न एक इम्पॉर्टेंट ट्रेंड चेंज का साइन बताता है। अभी तक ये पैटर्न बना नहीं है, लेकिन ये बनने की पॉसिबिलिटी है, तो इसलिए आपको बहुत प्रिकॉशसली इसमें काम करना पड़ेगा। फ्रेश बाइंग जो है वो फ्रेश बाइंग इसी लेवल के ऊपर करना है और जो जिनके पास ऑलरेडी RELIANCE के शेयर है उनके लिए होल्डिंग का ये नीचे का जो लेवल है, नीचे के लेवल के साथ उनको होल्ड करना पड़ेगा।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए और ये जो अपना टेलीग्राम का चैनल है, ये टेलीग्राम के चैनल में मैं फ्री में यहाँ पे सिग्नल्स देता हूँ। ये टेलीग्राम का सर्विस कम्प्लीटली फ्री है, जहाँ पे बत्तीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में दिया हुआ है, ये लिंक के ऊपर क्लिक करके आप ये Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकॉन का बटन है वो बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लॉन्च करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगर ये नए टॉपिक के ऊपर आपको कोई वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में वैसे बता दीजिए, तो मैं मेरी तरफ से वो वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you very much.